पुझ गुरुदेव, अंजड जिला बढ़वानी, मद्य परदेश स्री अंतिम कुमार जयन पूछ रहे हैं, इस संसार में हर कोई सुख की चावी ढूर रहा है, प्रंतु महराज जी, जब सुख में ही आनंद है, तृप्ति है, समाधान है, तो संका ये है कि सुख को ताला ल सुख में ही आनंद तृप्ति और प्रशनता है, तो सुख में ताला किसने लगाया, और ताला खोलने के चार महत्तपून उपाए, देखो, कई बार, कई बार क्या अक्षर, जो मुल्यवान पधार्थ होता है, उसे सुरख्षित रखा जाता है, रखा जाता है कि नहीं, हमारे जीवन के लिए बहु मुल्यवान है, तो सुरख्षित रखते हैं, और सुरख्षा किसी भी वस्तू की कहा होती है, ताले के भीतर, सुख हमारे लिए मुल्यवान है, और सुख को सुरख्षित करने के लिए हम उसे ताला मेunden पड़ता है, लिकिन बिडवना उनके और भूले भी नहीं है हमारा जो ताला है न वो ताला भी शामाने ताला नहीं है वो टीपने वाला ताला है और नंबर से खुलने वाला ताला है वो ताला हमने लगाया चाभी भी अंदर है अब ऐसे ताले को कैसे खोले जो ताला बंद है और चावी अंदर है इसको खोलने के लिए सबसे पहला काम नंबर मिलाने की कला सीखो अगर तुम अपने सुख के ताला को खोलना चाहते हो तो पहली बात नंबर मिलाने की कोशिश करो अर्थात देव, गुरु और सास्थ से अपना नाता जोड़ दो अगर वो नंबर मिल गया तो जो ताला है न पल में खुल जाएगा फिर तुम अपार शुख, त्रिप्ति और आनन्द के धनी बंद सकोगे इसमें फिर कोई संसे जैसी बात नहीं रहेगी तो पहली बात कि आप नंबर मिलाएं दूसरी बात यदि नंबर मिलाने की भी आपके पास गुनजाइस नहीं है तो एक मास्टर की रखो मास्टर की का काम क्या होता है हर ताले को खोलने की छमता मास्टर की के अंदर होती है वो मास्टर की क्या है ग्यान सद ग्यान सद ग्यान की चाबी तुम लगा दो तुमारा ये ताला खुलेगा और सुक ही अनभूती हर पल तुवारे भी थर होगी करे तो फिर उसके लिए तीसरा उपाय होता है उस ताले को तोड़ने का और को उपाय नहीं है क्योंकि हमें अमारी निधी अंदर पड़ी भी है उस निधी को बाहर निकालना है तो अब तो तीसरा उपाई यही है कि ताला को तोड़े और ताले को तोड़ने के लिए क्या करना पड़ता है हतोडी का प्रहार करना पड़ता है तो वो हतोडी का प्रहार किसके पास जाए सद गुरुओं के घं का प्रहार करवा लो एक बार ताला पल में तूट जाएगा और तुम्हारे भीतर का खजाना खुल जाएगा और चौथा जो तुमने बोला है वह यह कहता हूँ हमेशा उस चाभी को अपनी जनियू में बांद के रखो अपने कमर में बांद के रखो ताकि चाभी वो कभी गुमे ही नहीं ग्यान की दृष्टी यदि मनुश्य के अंदर हो तो जीवन में कभी भटकाओ नहीं हो सकता